नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग RO/ARO यानी कि समीक्षा अधिकारी एवं सहायक समीक्षा अधिकारी का हिंदी पेपर-2 का माडल पेपर दूसरा हल करेंगे। यह दूसरा माडल पेपर है जिसमें आपको 60 प्रश्न जो कि आपके सिलेबस में दिया गया है हल कराया जाएगा। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, आप वहाँ से ज्वाइन करके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह जो है आपका दूसरा माडल पेपर है। इसके पहले पहला माडल पेपर वो अपलोड हो चुका है, तो जो लोग नहीं देखें डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया गया है, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देख सकते हैं आप, सामान्य हिंदी का यह दूसरा practice set है जो कि द्वितीय प्रश्न पत्र है, जिसमें आपसे 60 प्रश्न हिंदी से पूछा जाता है। तो चलिए जो है देखते हैं। पहला प्रश्न है आपका, तिमिर का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तिमिर का विलोम शब्द हो जाएगा आलोक। अगला क्वेश्चन आपका, तीक्ष्ण का विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तीक्ष्ण का विलोम शब्द हो जाएगा मंद। और क्षीण का जो विलोम शब्द होता है वह होता है पुष्ट। अगला जो प्रश्न है आपका, कृत्रिम का विलोमार्थी शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्राकृतिक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, उदात्त का विलोमार्थी शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उदात्त का विलोमार्थी शब्द हो जाएगा अनुदात्त। तो जो है सी ऑप्शन यहाँ से हो जाएगा। और उद्धत का विलोम शब्द होता है विनीत। क्या होता है? तो विनीत होता है। और जो है आपका दानशील का विलोम शब्द होता है कृपण। उसके बाद जो है क्षमावान का विलोम शब्द होता है क्रोधी। अगला प्रश्न आपका, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा शब्द उदार का विलोम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उदार का विलोम होता है अनुदार। और कठोर का विलोम शब्द होता है कोमल। उसके बाद निर्भय का विलोम शब्द होता है आपका सभय। उसके बाद जो है आपका अपव्यय का विलोम शब्द हो जाएगा मितव्यय। अगला क्वेश्चन आपका, इनमें से कौन सा शब्द शुक्ल का विलोम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कृष्ण। शुक्ल का विलोम शब्द हो जाएगा कृष्ण। और आपको पता है काला का विलोम शब्द होता है सफ़ेद। उसके बाद श्यामल का विलोम शब्द हो जाएगा गौर। अगला क्वेश्चन आपका, इनमें से कौन सा शब्द प्रस्थान का विलोम है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, प्रस्थान का विलोम शब्द हो जाएगा आगमन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विलोम युग्मों में एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है, तो आपको बताना है कौन सा जो है शुद्ध नहीं है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नूतन सनातन दिया गया है यहाँ। तो नूतन का विलोम होता है वो आपका पुरातन होता है, ना कि सनातन। तो डी ऑप्शन जो है आपका सुमेलित नहीं है, बाकी ये जो है आपका सही है। आयात का निर्यात होता है, पाप का पुण्य होता है और वध का जो है मुक्त होता है। अगला प्रश्न आपका, गमन का विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, गमन का विलोम हो जाएगा आगमन। अगला क्वेश्चन है आपका, निंदा का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, स्तुति। अगला क्वेश्चन है आपका, जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विशेषण। अगला प्रश्न आपका, निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण शब्द कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए से हो जाएगा। पांचवा जो है आपका विशेषण है, और कौन सा विशेषण है? तो यह क्रमवाचक विशेषण है, क्रमवाचक विशेषण। अगला क्वेश्चन आपका, दोनों शब्द क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दोनों शब्द यह आपका समुदायवाचक विशेषण है, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, चार शब्दों के आगे उनके विशेषण शब्द दिए गए हैं जिनमें एक विकल्प अशुद्ध है, उसे चयनित कीजिए। तो जो अशुद्ध है उसे चयन करना है आपको। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नियम का जो है दिया गया है नैतिक, जबकि नियम का विशेषण क्या होता है? तो नियमित होता है। नियम का विशेषण क्या होगा? नियमित। बी ऑप्शन जो है सुमेलित नहीं है। बाकी भूमि का विशेषण होता है भौम, लाठी का लठैत हो जाएगा, रस का हो जाएगा रसिक। अगला प्रश्न आपका, विशेषण के चार भेदों के सामने शब्द दिए हुए हैं जिनमें से एक का शब्द नहीं है, उसे चयनित कीजिए। क्वेश्चन संख्या पंद्रह का आंसर आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संख्यावाचक विशेषण कोई दिया गया है, ये आपका गलत हो जाएगा। कुछ यदि रहता तो यह जो है आपका संख्यावाचक विशेषण हो जाता। तो सी ऑप्शन जो है आपका सही नहीं है। बाकी गुणवाचक विशेषण जो है सुगंधित है, परिमाणवाचक विशेषण है आपका ढाई, और सार्वनामिक विशेषण कोई है। तो सी ऑप्शन यहाँ आपका सुमेलित नहीं है। अगला प्रश्न आपका, नीली साड़ी में कौन सा विशेषण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, गुणवाचक विशेषण। अगला क्वेश्चन आपका, अत्यंत शब्द में कौन सा क्रिया विशेषण है? प्रश्न संख्या सत्रह का सही आंसर बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, अत्यंत शब्द में जो है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण है। अगला क्वेश्चन आपका, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का वाक्य क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वह बहुत थक गया है, यह परिमाणवाचक क्रिया का विशेषण हो जाएगा आपका।
अगला क्वेश्चन आपका, कृष्णा धीरे धीरे चला वाक्यांश के धीरे धीरे शब्द में किस क्रिया विशेषण का रूप है? प्रश्न संख्या 19 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रीतिवाचक क्रिया विशेषण। अगला क्वेश्चन आपका, पापी में कौन सा विशेषण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पापी में जो है गुणवाचक विशेषण है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित प्रश्नों में दिए गए विकल्पों में तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो चार ऑप्शन दिया गया है, तो आपको बताना है इसमें कौन सा शब्द जो है तत्सम है। तो प्रश्न संख्या 21 आप देख सकते हैं, चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें आपको बताना है कि तत्सम शब्द कौन सा होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बामन जो है आपका यह तत्सम शब्द है, यह इसका जो तद्भव होता है वह बौना होता है। और माई जो है यह आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम हो जाएगा मातृ। और बीस यह भी आपका तद्भव है, इसका तत्सम हो जाएगा विसंति। उसके बाद जो है ये जो दिया गया बुढ़ा, बुढ़ा भी जो है आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम हो जाएगा वृद्ध। अगला प्रश्न है आपका 22, तो 22 में भी आपको बताना है कि तत्सम शब्द कौन सा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, द्वादश। द्वादश जो है यह तत्सम शब्द है, इसका तद्भव क्या होता है? तो बारह जो है इसका तद्भव हो जाएगा द्वादश का। बार जो है यह तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है वार। उसके बाद बानवे यह भी आपका तद तद्भव शब्द है, इसका तत्सम क्या होगा? द्वानवती, द्वानवती हो जाएगा। और बाघ भी जो है आपका तद्भव है, इसका तत्सम हो जाएगा व्याघ्र। अगला क्वेश्चन आप तेईस, तो प्रश्न संख्या तेईस में भी आपको जो है तत्सम बताना है कि कौन सा तत्सम है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जो है सही हो जाएगा यहाँ बाम। बाम जो है वाम, ये आपका तत्सम शब्द है। उसके बाद आप देख सकते हैं बालू का जो है, बालू यह तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है बालुका। उसके बाद जो है बोना, बोना जो है ये आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होगा वपन। उसके बाद माखन जो है तद्भव है, इसका तत्सम हो जाएगा मरक्षण। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन जो है प्रश्न संख्या चौबीस, तो इसमें भी आपको बताना है तत्सम शब्द कौन सा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए जो है सही हो जाएगा यहाँ पादोन। पादोन जो है ये आपका तत्सम शब्द है, इसका तद्भव शब्द जो होता है वह पौना होता है, तो पौना का तत्सम हो जाएगा पादोन आपका। पोती जो है ये आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम हो जाएगा पोत्री। उसके बाद पैर जो है तद्भव है, इसका तत्सम हो जाएगा आपका पदिर। और पूरा जो है यह भी आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम हो जाएगा पूरक। अगला क्वेश्चन है आपका पच्चीस, प्रश्न संख्या पच्चीस में भी जो है आपको बताना है कि तत्सम शब्द इसमें कौन सा होगा।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए वर्धन। वर्धन जो है आपका ये तत्सम शब्द है, इसका तद्भव होता है बढ़ना। उसके बाद बच्चा जो है आपका ये भी तद्भव है, इसका तत्सम हो जाएगा वत्स। उसके बाद बगुला ये भी तद्भव है आपका, इसका तत्सम हो जाएगा वक। और बंदर जो है यह भी आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है वानर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 26, तद्भव शब्द आपको बताना है कौन सा होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मनई जो है यह आपका तद्भव शब्द है। अगला क्वेश्चन है आपका 27, निम्नलिखित में से कौन तद्भव शब्द है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सूरज जो है यह आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है सूर्य। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव है? प्रश्न संख्या 28। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कोयल। कोयल जो है आपका तद्भव शब्द है, इसका तत्सम होता है कोकिल। कोयल का तत्सम क्या होता है? तो कोकिल होता है। अगला प्रश्न आपका प्रश्न संख्या 29, पर्ण का तद्भव शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए से हो जाएगा पत्र। पत्र पर्ण का तद्भव शब्द जो है पत्र होगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। अगला प्रश्न आपका, इनमें से तद्भव शब्द कौन सा है? प्रश्न संख्या 30। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी बंदर जो है आपका तद्भव शब्द है, बंदर का जो है तत्सम होता है वानर। अगला प्रश्न आपका, जिसके पास कुछ भी न हो वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? प्रश्न संख्या 31। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अकिंचन। जिसके पास कुछ भी न हो के लिए एक वा एक जो शब्द होगा वह अकिंचन होगा। अगला प्रश्न आपका, अंत्यज शब्द के लिए सही वाक्यांश क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी से हो जाएगा तथाकथित निम्न जाति में जन्म लेने वाले को जो है अंत्यज कहा जाता है। अगला प्रश्न आपका, अनिश्चित जीविका के लिए एक सही शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आकाश वृत्ति। अगला प्रश्न है आपका, जिस पर हमला न किया गया हो इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी अनाक्रांत। अगला क्वेश्चन है आपका, जो बहुत मंद गति से कार्य करता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मंथर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उचित अनुचित का ज्ञान रखने वाला वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए विवेकी। नेक्स्ट है आपका, जो अपने कर्तव्य का निश्चय न कर सके इस वाक्य को एक शब्द में कह सकते हैं।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, किंग कर्तव्य विमूढ़। अगला प्रश्न आपका, अनेक युगों से चले आने वाले वाक्यांश के लिए एक उपयुक्त शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सनातन। नेक्स्ट है आपका, ऐसा कवि जो तत्काल रचना करता हो उसके लिए एक सही शब्द क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आशु कवि। ऐसा कवि जो तत्काल रचना करता हो उसे आशु कवि कहते हैं। अगला प्रश्न आपका, वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो कहलाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अन्योदर। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा शुद्ध है? प्रश्न संख्या इकतालीस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, मैंने बाजार से सामान खरीदा, वाक्य जो है शुद्ध है, बाकी सभी जो है गलत हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? प्रश्न संख्या बयालीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विद्या श्रेष्ठ धन होता है, ये वाक्य जो है आपका शुद्ध है, बाकी सभी जो है गलत हैं। अगला क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? प्रश्न संख्या तैंतालीस। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, अग्नि प्रज्वलित हो रही है, ये वाक्य जो है आपका शुद्ध है। बाकी जो है यहाँ आप देख सकते हैं अहिल्या इस वाक्य में, तो अहिल्या जो है शुद्ध ये हो जाएगा आपका, इस तरह लिखा जाता है। यहाँ निरपराधी जो है आपका गलत लिखा गया है, निरपराधी नहीं निरपराध होता है, निरपराध। उसके बाद जो है अंगद रावण संवाद, तो संवाद जो है यहाँ गलत है आपका, संवाद जो है इस तरह लिखा जाता है, तो डी ऑप्शन जो है यहाँ सही है आपका, बाकी सभी में जो है गलत है। अगला प्रश्न है आपका चौवालीस, शेर को देखकर उसका होश उड़ गया का शुद्ध रूप क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, शेर को देखकर उसके होश उड़ गए, ये वाक्य जो है आपका शुद्ध होगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यहाँ गन्ने का ताज़ा रस मिलता है, ये वाक्य जो है आपका शुद्ध है। अगला क्वेश्चन आपका, इनमें से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? प्रश्न संख्या छियालीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गए, ये वाक्य जो है आपका अशुद्ध है। यहाँ सही होना चाहिए हर एक खिलाड़ी मैदान में पहुंच गया, क्योंकि जब हर एक लग गया है तो ये जो है आपका एक वचन हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ गए नहीं बल्कि गया सही होगा।
अगला प्रश्न है आपका, निर्देश दिया गया कि निम्नलिखित प्रश्नों में रेखांकित शब्दों का दिए गए विकल्पों में से शुद्ध शब्द चुनिए। प्रश्न संख्या सैंतालीस दिया गया है कि उनके स्नेह की अंतरस्थलीय सरिता मुख मुद्रा से स्पष्ट झांक रही थी। तो अंतरस्थलीय का जो है आपको सही वाक्य बताना है कि सही कौन सा होगा इसमें। तो ये ऑप्शन जो है यहाँ से हो जाएगा अंतस्थलीय होता है, ना कि अंतरस्थलीय। अगला प्रश्न आपका, पश्चिमी देशों में निर्यात के लिए प्रतिद्वंदिता बढ़ती जा रही है, तो आपको प्रतिद्वंदिता का सही वाक्य जो है चुनना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, प्रतिद्वंदिता, बी ऑप्शन जो है आपका सही होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन आपका, नायिका उद्ग्रीव रहकर दिन भर नायक की प्रतीक्षा करती रही। तो उद्ग्रीव जो है आपको सही लिखना है, किस तरह लिखा जाएगा। प्रश्न संख्या उनचास, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी उद्ग्रीव। अगला क्वेश्चन आपका, संस्कृत संश्लिष्ट भाषा है, तो संश्लिष्ट का जो है सही शब्द लिखना है आपको। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए संश्लिष्ट, ये ऑप्शन यहाँ सही होगा। अगला क्वेश्चन आपका, निर्देश दिया गया है कि निम्नलिखित दिए गए प्रश्नों के विकल्पों में भिन्न अर्थ रखने वाले विकल्प को छांटिए। तो इक्यावन प्रश्न संख्या इक्यावन है आपका नाव, तो भिन्न शब्द आपको बताना है कि कौन सा भिन्न होगा, चार ऑप्शन दिया गया है। तो डी ऑप्शन जो है यहाँ से हो जाएगा फिफ्टी वन का तुरंग मतलब जो है घोड़ा का पर्यायवाची है, बाकी सभी जो है नाव के पर्यायवाची हैं, बेड़ा, डोंगी और तरी। अगला प्रश्न है आपका मार्तंड, तो मार्तंड का जो है आपको बताना है कि कौन सा इसमें से भिन्न होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी यति जो है यह आपका संन्यासी का पर्यायवाची है, बाकी सभी जो है मार्तंड यानी कि सूर्य, सभी जो है सूर्य के पर्यायवाची हैं, दिवाकर, आदित्य और प्रभाकर। अगला प्रश्न आपका अच्छी, अच्छी यानी कि आँख, तो आपको बताना है इनमें से कौन सा भिन्न होगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आभा। आभा जो है यह किरण का पर्यायवाची है, बाकी नयन, चक्षु और लोचन ये सभी अच्छी है यानी कि आँख के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न आपका अर्णव, अर्णव यानी कि समुद्र, तो आपको बताना है इनमें से भिन्न कौन सा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पन्नग। पन्नग यह सर्प का पर्यायवाची है, बाकी उदधि, जलधि और रत्नाकर ये सभी समुद्र के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न आपका रसाल, रसाल यानी कि आम, तो आपको बताना है इनमें से भिन्न कौन सा होगा।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हेम। हेम जो है यह सोना का पर्यायवाची है। बाकी अमृत फल, अम्ब और आम्र ये सभी रसाल के पर्यायवाची हैं, यानी कि आम के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न आपका निर्देश दिया गया, रेखांकित शब्दों का निम्न में से कौन सा विकल्प पर्यायवाची नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर है आपका 56, उद्यान में तरह तरह के फूल खिले हैं। तो उद्यान का आपको बताना है कि कौन सा जो है पर्यायवाची नहीं होगा इसमें। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कुसुम जो है यह आपका फूल का पर्यायवाची होता है, फूल यानी कि पुष्प का पर्यायवाची होता है। बाकी आराम, अरण्य और बगीचा ये सभी उद्यान के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न आपका, संन्यासी गह्वर में आसन लगाए रहते हैं। तो गह्वर का आपको बताना है कौन सा पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो बी ऑप्शन यहाँ से हो जाएगा रुच। रुच यानी कि शुष्क, तो यह शुष्क का पर्यायवाची है। बाकी कंदरा, खोह और दरी ये सभी गह्वर के पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न है आपका, रोटी कपड़ा, तो कपड़ा अंडरलाइन किया गया, इसी का आपको पर्यायवाची जो है बताना है कौन सा नहीं होगा इसमें से। और मकान जीवन की तीन मूलभूत आवश्यकताएं हैं। तो सी ऑप्शन जो है यहाँ से हो जाएगा अम्बु। अम्बु मतलब होता है जल, यह जल का पर्यायवाची है। बाकी पट, पोशाक और परिधान ये सभी कपड़ा यानी कि वस्त्र के पर्यायवाची हैं। अगला क्वेश्चन आपका, कनक कनक ते सौगनी मादकता अधिका है। तो इसमें आपको कनक का पर्यायवाची जो है बताना है कौन सा नहीं होगा। तो ये ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। रत्नाकर जो है ये आपका समुद्र का पर्यायवाची है। बाकी सोना, कंचन और स्वर्ण ये सभी कनक के पर्यायवाची हैं। अगला क्वेश्चन है और आपका अंतिम प्रश्न है, वह असहाय निर्बल ब्राह्मण घर घर जाकर भीख माँगता था। तो यहाँ जो है आपको बताना है कि ब्राह्मण का पर्यायवाची कौन सा नहीं है। तो ये ऑप्शन यहाँ से होगा महीप, यह राजा का पर्यायवाची है। बाकी भूसुर, द्विज और विप्र ये सभी जो है ब्राह्मण के पर्यायवाची हैं। तो दोस्तों जो है ये था आपके हिंदी के कुल 60 प्रश्न, जो कि आपका यह practice set संख्या दूसरा है। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, आप वहाँ से ज्वाइन करके पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।